दोस्तों इसमें बात करेंगे KCC emerging T twenty league का बेहतरीन टी ट्वेंटी मैच के बारे में जो खेला जाएगा Kuwait national versus blue squadrons के बीच में। KCC इमर्जिंग टी ट्वेंटी का बेहतरीन टी ट्वेंटी मुकाबला है। दोनों टीम ने तीन तीन मुकाबले ऑलरेडी खेले हैं, वहाँ पे इनकी टीम से हारे हैं। हमने इमर्जिंग टी ट्वेंटी वाला सीरीज में ना काफ़ी विनिंग करे अगेन कोशिश करेंगे कि आपको एक बेहतर विनिंग करा के दे, क्योंकि आज का दिन का लास्ट ही मुकाबला रहेगा और मुकाबले में हम चाहेंगे कि एक बेहतर आपको विनिंग करा के दे, क्योंकि तीन तीन जो मुकाबले खेले गए हैं ना तो उनका मैंने स्कोर कार्ड भी मेंशन करी है वीडियो में, ठीक है। क्या भाई स्कोर कार्ड चेक करो, पता लगेगा भाई इनकी टीम कितना स्कोरिंग कर सकती है। उसके एवरेज हम टीम बनाएंगे हमारी स्मॉल लीग की, जीएल वगैरह की, जीएल वगैरह की टीम में किनको लेना है, स्मॉल लीग की टीम में किनको लेना है, वो सारी चीज़ें हम क्लियर करेंगे आपको। और कौन आपके लिए बेहतर पिक हो सकता है, क्योंकि हमने इमर्जिंग टी ट्वेंटी वाला टी ट्वेंटी वाला सीरीज में काफ़ी विनिंग करा है। इनकी टीम ने रिसेंट में इमर्जिंग टी ट्वेंटी सीरीज खेली थी, वहाँ का परफॉर्मेंस है स्टार्टिंग डेथ ओवर बेंच वाले जितने प्लेयर्स बैठे सबके नाम सबके स्टेट्स के भाई खेलेंगे तो कौन कहाँ पे खेलेगा। इंपॉर्टेंस टोटली मुकाबला रहेगा। वीडियो का आप एक लाइक करके स्टार्ट करेंगे। उसके अलावा टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया है जल्दी से आप कर लो, क्योंकि लास्ट टाइम जो भी फर्दर अपडेट आएगी टीम तो आपको यहीं पे मिलने वाली है भाई, होते बिल्कुल भी मिस मत करना। टेलीग्राम पे जुड़ना, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, आप लिंक पे क्लिक करके टेलीग्राम पे जुड़ेंगे या फिर आप टेलीग्राम पे सर्च करेंगे at the rate F expert. हमने जैसा लिखा सेम टू सेम लिखेंगे। सोलह हज़ार आठ सौ प्लस सब्सक्राइबर आपको दिखने वाले हैं और आपने यहीं पे क्लिक करके जुड़ना। लास्ट टाइम जो भी फर्दर अपडेट होगी टीम सीधे सीधे आपको टेलीग्राम चैनल पे दी जाएगी। बात करेंगे मैच टाइमिंग वो रहेगा साढ़े दस बजे नाइट को। वेन्यू सेम रहेगा, सुलाबिया क्रिकेट ग्राउंड कुवैत में। विकेट हम बैलेंस करेंगे। पहले बात करेंगे यहाँ पे दोस्तों ब्लू स्क्वाड्रॉन्स की टीम की, तो इनकी टीम ने लास्ट के तीन के तीन हारी है। तीनों मैच का स्कोर कार्ड आप चेक करेंगे, बढ़िया स्कोरिंग रहा इनका। तीनों को तीनों मैच में एक सौ पचास प्लस ये स्कोरिंग करी है दोस्तों। उनके अलावा इनके जो ओपनर रहेंगे वो रहेंगे फरीदुल्ला कासिम। इनके लास्ट वाला गेम में ओपनर चेंज हुआ था, जिलान बादशाह शेख ने ओपनिंग कराई थी। वैसे तो जिलान बादशाह शेख खेलते हैं जब भी ओपनिंग कराता है। फरीदुल्ला कासिम इकतालीस, तीस और दस की शानदार इन्होंने पारियाँ खेली है, बैटिंग में अवेलेबल है। आप प्लेयर पिक करो, मैं तो हर बार बोलता हूँ कि यार आप ऐसा प्लेयर को कैप्टन करो, वाइस कैप्टन करो जो बॉलिंग के साथ साथ आपको बैटिंग करा के दे, लेकिन ये प्लेयर आपको केवल बैटिंग से पॉइंटर्स देंगे तो आप इनको प्लेयर कवर करिएगा। उनके साथ आएंगे जिलान बादशाह से उन्नीस रन तीन ओवर, जीरो रन चार ओवर। प्लेयर भी शानदार है क्योंकि बॉलिंग बैटिंग करा रहा है। सिलेक्शन के हिसाब से अब देखा जाए तो लोग इनको नहीं लेंगे, लेकिन आपको लेने हैं क्योंकि बॉलिंग सेक्शन में सिलेक्शन इनका चार से लेकर पाँच परसेंट के बीच में बादशाह शेख को। लेकिन यार जो प्लेयर बॉल ओपनिंग कर रहा है, बॉलिंग कर रहा है, तो उनको छोड़ना कतई नहीं बनता, आप इनको पिक करो। अब्दुल गयास शेख अट्ठाईस रन चार विकेट, आठ रन एक विकेट और लास्ट लगे में अट्ठाईस रन दो ओवर, दो ओवर डाली थी, लेकिन प्लेयर भी शानदार है विकेट कीपर सेक्शन में, लेकिन विकेट कीपिंग नहीं कराता, एज अ बैटिंग ऑलराउंडर खेलता है, आप इनको कवर करिएगा। जहांगीर ने लास्ट वाला गेम में काफ़ी तगड़ा स्कोरिंग कराई थी सैंतीस का। उनके अलावा मैं आपको बता दूं कि इमर्जिंग टी टेन वाला हमने जो सीरीज देखी थी वहाँ पे छः मैच में एक सौ अड़तालीस रन था, मैं इनको अगेन पिक करूँगा। सबू गोस लास्ट के तीन गेम में हर गेम में चार चार ओवर डाली, एक विकेट निकाले। उनके अलावा राजा यारागुडी इनके विकेट कीपर बल्लेबाज है और है, है बैटिंग सेक्शन में, लेकिन विकेट कीपिंग करवाते हैं, क्योंकि लास्ट लगे में विकेट कीपिंग ही करवा रहे थे। अब तक तिरपन रन का ही शानदार पारी है, उनके अलावा स्ट्रगल किया है क्योंकि गैस एक विकेट कीपिंग नहीं करते ना तो उनकी जगह पे करते हैं। रिजात अली अनवर खान को हमने बीसी किया था, सोलह रन दो विकेट, सैंतीस रन एक विकेट। नागार्जुना अंकी पाली पाली तीस रन तीन ओवर, तीन रन एक विकेट, चार ओवर दो ओवर। संदीप तोसखानी ने कुछ खास नहीं कराई थी, तैमूर शाहिद भी कुछ खास नहीं है, अखिल कौग टीम के मेन बॉलर है और तीन ओवर डाल के दो विकेट निकाला था। देखो मैं इस टीम से पिक करूंगा फरीदुल्ला कासिम, जिलान बादशाह से दो हो गया, अब्दुल गयास से एक तीन हो गया, चौथा पिक करेंगे घोष को, पांचवा पिक करेंगे रिजात अली अनवर खान को, छठा पिक करेंगे अंगीपाली को, सातवां अगर आपको लेने हैं तो अखिल को पिक करो। सामने वाला टीम है उनके बारे में पहले बता दूं, बट उससे पहले इनके जो बेंच वाले प्लेयर्स हैं, मोबिन जोसेफ बढ़िया प्लेयर है, इस्माइल हनी बाबा बढ़िया ऑलराउंडर है, तो अगर वो लोग खेल जाते हैं तो वो सारी चीज़ें हम क्लियर करेंगे। के टी एन की टीम है, लास्ट के तीन के तीन इनकी टीम ने हारे हैं। तीनों मैच का स्कोर कार्ड आप चेक करेंगे, एक सौ एक सौ छप्पन पे नौ, उनके अलावा एक सौ इक्कीस पे सात, लास्ट लगे में एक सौ अट्ठाईस पे दस, तो इनका ज़्यादा विकेट गिर रहा है अगर आप सामने वाली टीम से कंपेयर करोगे तो। इनके ओपनर रहेंगे और रहेंगे अहमद खालिद हफीज़, इनके साथ आएंगे मोहम्मद अख्तर। खालिद हफीज़ पाँच रन एक विकेट, इक्कीस रन दो ओवर, उन्नीस रन एक विकेट। मैं नहीं बोल रहा खालिद हफीज़ को आप कैप्टन करो, आप इनको प्लेयर पिक करना, क्योंकि बॉलिंग बैटिंग जो प्लेयर करा रहे हैं ना आप उनको कतई नहीं छोड़ सकते। प्लेयर ये भी शानदार है क्योंकि बॉलिंग बैटिंग दोनों करा कर देंगे। आप इस मौली की टीम इनको अगेन पिक करेंगे, ऑलराउंडर सेक्शन में अवेलेबल है। मोहम्मद अख्तर आपके लिए अगेन डिसेंट पिक रहेंगे क्योंकि सिलेक्शन जिस हिसाब से है ना लोग इनको रख ही नहीं रहे, लेकिन आप इनको ज़रूर ट्राई करिएगा रिस्की टीम में, क्योंकि ऑलराउंडर में है लेकिन ये बंदा ओपनिंग कर रहा है, खेलेंगे तो ओपनिंग करा कर देंगे। तलहा मुनीर अहमद, मैं आपको अगेन बता दूं, अगर आप अहमद अखिल हफीज़ को ले रहे हो ना तो मोहम्मद अख्तर और तलहा मुनीर अहमद में से किसी एक को रखना। I think आप इस मौली की टीम में यहाँ पे पिक करो मुनीर अहमद को, क्योंकि ये ना कभी कभार बॉलिंग भी करता है, तो वही एक प्लस पॉइंट है। बट आपको लेने हैं तो अख्तर को ले सकते हो मुनीर अहमद के जगह पे, मैंने मुनीर को रखा नहीं था लास्ट लगे में। नबी साइज बाट आठ चार और बाईस करे, मैं नहीं ले रहा। मोहम्मद बोस्ताकी टीम का ऑलराउंडर है दोस्तों, मैंने आपको बोला था कि भाई पहले वाला गेम में भी इन्होंने चौंतीस रन करे थे, दो विकेट निकाले थे, लास्ट वाला गेम में भी हमने इनको वीसी किया था और अठारह रन करे थे, दो विकेट निकाली थी। मोहम्मद बोस्ताकी ने नौ रन करे थे, उनके अलावा अब्दुल रहमान कुछ खास नहीं कराई थी। तारू तैयब फारूक भट्ट अगर टीम इनको ओपनिंग कराती है तभी इंपॉर्टेंस रहेगा, क्योंकि विकेट कीपर में अवेलेबल है तो विकेट कीपर से हमने सामने वाली टीम से ऑलरेडी ग्यास से कॉपी करा है तो फिर इनको लेना कोई मतलब नहीं बनेगा। अब्दुल सबूर अहमदुल्ला असदुल्ला टीम के मेन ऑलराउंडर, सैंतीस रन दो ओवर तेरह रन एक विकेट। उनके अलावा इब्राहिम अब्दुल्ला आएंगे जो कुछ खास नहीं है, लास्ट लगे में इब्राहिम अल्दाबियन आए थे जो कि हर गेम में चार ओवर डालेंगे और विकेट निकाले थे। देखो मैंने इस टीम से पिक करा है अब्दुल खालिद हफीज़ पहला, दूसरा पिक करा है मोहम्मद अख्तर को, तीसरा पिक करा है मोहम्मद बुस्ताकी को, चौथा हमने पिक करा है दोस्तों, पिक करा है अब्दुल सबूर अब्दुल्ला असदुल्ला को। तो इस टीम से हमने चार प्लेयर्स को पिक करा और सामने वाली टीम से हमने सात प्लेयर्स को पिक करा। तो कहीं ना कहीं सामने वाली टीम बेहतर टीम है, इसलिए मैंने सामने वाली टीम से ज़्यादा प्लेयर्स को पिक करा है। नोमन जमील इनको ओपनर बल्लेबाज है, सलमान खान बढ़िया विकेट टेकर बॉलर है, खेलेंगे तो आप जरूर रखिएगा। बाकी बात कर लेते हैं डेमो टीम के, बट वीडियो को लाइक नहीं किया, वीडियो को आप लाइक करेंगे क्योंकि आज का एक ही मुकाबला रहेगा, तो यार दबा के वीडियो को लाइक करो।
सपोर्ट दिखाओ। विकेट कीपर सेक्शन में ग्यास एक को पिक करेंगे तो ये फारूक भट्ट को हम नहीं रखेंगे क्योंकि वैसे तो इमर्जिंग टी टेन वाला हमने जो सीरीज देख रही थी ना वहाँ पे बंदा ओपनिंग कर रहा था, लेकिन इनको टीम नीचे काफ़ी खिला रही है। बैटिंग सेक्शन में आएंगे फरीदुल्लाह कासिम को हम पिक करेंगे, उनके अलावा मैं पिक करूँगा यहाँ पर ऑलराउंडर सेक्शन में, ऑलराउंडर सेक्शन में आइएगा तो यहाँ पे रिजात अली अनवर खान, खालिद भट्ट, उनके अलावा मोहम्मद अख्तर को पिक करेंगे। बॉलिंग सेक्शन में आएंगे सबू घोष को पिक करेंगे, बस्ताकी को पिक करेंगे, बस्ताकी को पिक करेंगे, अखिल को पिक करेंगे, बासा से को पिक करेंगे, उनके अलावा सबूर अहमद को पिक करेंगे। नागार्जुन को आपको लेने हैं तो सबू घोष को आप छोड़ करके या फिर अखिल को छोड़ करके आप नागार्जुन को पिक करिएगा। मेरा जो कैप्टन रहेगा वो मेरे हिसाब से आप इस मौली की टीम में कैप्टन करो मोहम्मद बोस्ताकी को और वीसी कर लो यहाँ पे रिजात अली अनवर खान को। वीसीसी करना है तो अब्दुल गयास शेख को भी आप कर सकते हो। हमने डेमो टीम बनाई है, फाइनल टीम टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी तो टेलीग्राम पे जुड़ना। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, आप वहाँ पे क्लिक करके हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ेंगे क्योंकि लास्ट टाइम में जो भी फर्दर अपडेट होगी हमारे टेलीग्राम आपको चैनल पे मिलने वाली है। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नहीं हो आप सब्सक्राइब करना। Best of luck.